गंगोत्री और यमुनोत्री धाम की यात्रा धीरे धीरे जोर पकड़ने लगी है। आपको बता दें कि गंगोत्री और यमुनोत्री धाम के उद्घाटन के शुरुआती दो दिनों में तीर्थ धामों में यात्रियों की रफ्तार कम रही है, लेकिन अब मां गंगा और यमुना के दर्शन के लिए तीर्थ यात्रियों की तादाद बढ़ने लगी है।
वो हमें यहाँ से दिया गया है। जो हम यमुनोत्री जाकर आए और गंगोत्री जाने निकले तो ये कार्ड जो दिया है वो इस ये दर्शाता है कि हम जहाँ जा रहे हैं वो सेफ है और वहाँ कुछ भी होता है तो यहाँ के लोग ये कार्ड से पता चलता है।
इस बार यमुनोत्री धाम के जनकी चट्टी यात्रा पड़ाव और गंगोत्री धाम के हिना यात्रा पड़ाव में यात्रियों को बायोमेट्रिक पंजीकरण के बाद ही तीर्थ धामों के लिए रवाना किया जा रहा है।
बायोमेट्रिक अटेंडेंस हम लोगों ने यहाँ पे दो जगह इंस्टॉल की है, एक हिना में और एक दुबाटा में, और थर्ड जानकी चट्टी में भी बायोमेट्रिक अटेंडेंस ली जा रही है।
क्या क्या सर यात्रियों को किस तरीके से बायोमेट्रिक?
बायोमेट्रिक रिकॉर्ड रखने से हमें एग्जैक्ट नंबर मिल जाएगा। इसमें ऋषिकेश में भी बायोमेट्रिक होती है, तो जो लोग वहाँ से छूट जाएंगे तो ये इंश्योर करना है।
बता दें कि चारधाम यात्रा शुरू होने के बाद अब तक गंगोत्री में सात हजार तीन सौ उन्यासी और यमुनोत्री धाम में नौ हजार छह सौ बारह तीर्थयात्री बायोमेट्रिक पंजीकरण करवाकर मां यमुना और गंगा के दर्शन कर चुके हैं। उत्तरकाशी से आशीष मिश्रा, Punjab Kesari टीवी।